Subscribe now for all the latest and trending updates.
Salman Khan के कंट्रोवर्शियल शो bigg boss 14 में टीवी एक्ट्रेस jasmin bhasin की एंट्री होने वाली है। बोल्ड, बेबाक, फेयरलेस और फिर ऑलराउंडर, इनमें से आप jasmin bhasin को कोई भी उपाधि दे सकते हैं। कुल मिलाकर jasmin bhasin को bigg boss 14 के घर में देखना काफ़ी ज़्यादा दिलचस्प होने वाला है। अगर आप jasmin bhasin के बारे में ज़्यादा कुछ नहीं जानते हैं तो आज की इस वीडियो में हम आपको उनसे जुड़ी कुछ खास बातें बताएंगे। बता दें कि jasmin bhasin ने टीवी इंडस्ट्री में कई शोज़ किए हैं, लेकिन अभी तक उन्हें कोई खास मुकाम हासिल नहीं हो पाया है। अब तक jasmin bhasin को टशन ए इश्क, dil se dil tak, दिल तो हैप्पी है जी और नागिन 4 में देखा जा चुका है। jasmin bhasin ने टीवी के कई रियलिटी शोज में भी हिस्सा लिया है। इसके अलावा जैस्मिन ने तमिल, कन्नड़ और मलयालम फिल्मों में भी काम किया है। बता दें कि jasmin bhasin अपने वसूलों की काफ़ी पक्की हैं और निजी ज़िंदगी में जुड़ी हुई हर बात को लेकर वो काफ़ी क्लियर हैं। नागिन 4 के दौरान जब उन्हें अपना किरदार कमज़ोर लगा था तो उन्होंने मेकर्स की लाख कोशिशों के बावजूद भी इस शो से किनारा कर लिया था। वहीं लव लाइफ को लेकर भी jasmin bhasin ने कहा था कि वो एक्टिंग इंडस्ट्री से जुड़े किसी भी कलाकार के साथ रिलेशनशिप में नहीं रहेंगी। जैस्मिन का मानना है कि सेम प्रोफेशन होने के नाते उनके और उनके पार्टनर के बीच एक ही चीज़ पर बार-बार बात होगी। इसके अलावा आपको बता दें कि सीरियल dil se dil tak के सेट पर ही रश्मि देसाई और jasmin bhasin के बीच अनबन हो गई थी। इस वाकये के बाद दोनों ने कभी एक दूसरे से बात नहीं की है। bigg boss 13 के आखिरी पड़ाव पर जब jasmin bhasin घर में आई थी तो उन्होंने रश्मि देसाई की ओर मुड़कर तक नहीं देखा था। सिद्धार्थ शुक्ला और jasmin bhasin की बात करें तो इनके बीच गहरी दोस्ती है। दोनों सीरियल dil se dil tak के सेट पर मिले थे और तभी से दोनों एक दूसरे के अच्छे दोस्त हैं। बीते साल bigg boss 13 में jasmin bhasin कई दफ़ा घर के अंदर आई थी और उन्होंने खुलेआम सिद्धार्थ शुक्ला को सपोर्ट भी किया था। पिछले कई दिनों से jasmin bhasin का नाम उनके करीबी दोस्त एली गोनी के साथ जोड़ा जा रहा है। हाल ही में jasmin bhasin ने एक स्टेटमेंट देकर ये बात साफ की है कि वो दोनों सिर्फ और सिर्फ एक दोस्त हैं। jasmin bhasin ने अपनी बात सामने रखते हुए ये भी कहा था कि लोगों के लिए ऐसा ज़रूरी क्यों है कि किसी एक्ट्रेस को उसके काम से नहीं बल्कि उसके बॉयफ्रेंड के नाम से जानते हैं। खैर दोस्तों, आपकी इन सब पर क्या राय है हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट कर ज़रूर बताएं। साथ ही इसी तरह की लेटेस्ट अपडेट्स पाने के लिए हमारे चैनल in trend news को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
Subscribe now for all the latest and trending updates.